हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को टबाएं लेटिस न्यूस सबसे पहले देखने के लिए IPL 11 में मंगलवार की रात को मुंबई इंडियन्स और रॉयल चैलेंजस बैंगलूरू की टीब के बीच मुकाबला हुआ जिसमें मीजबान मुंबई ने 46 रन से जीत लिया इस मैच को देखने स्टेडियम आए एक दर्शक के साथ बहुत ही मज़िदार वाक्या हो गया उसने मजाग मजाग में ऐसा कुछ कर दिया कि उसके बदले उस फैन को एक लाख रुपे का इना मिल गया मैच के दोरान ये इंसिदेंट 19.3 ओवर में हुआ जब एंडर्सन की फुट लॉस बॉल पर रोहित शर्मा ने डीप एक्स्ट्रा कवर की ओर शांदार सिक्स लगा दिया रोहित के शॉट पर बॉल सीधे पवेलियन में बैठे लोगों के बीच गई जहां एक फैन ने बॉल को अपने एक हाथ से कैच कर लिया इस कैच को लेने के साथ ही उस दर्शक ने चाता निक्सन फैन कैच का अवर्ड जीत लिया दरसल मैच के दोरान एक हाथ से कैच लेने वाले किसी एक दर्शक को ये अवर्ड दिया जाता है इसमें बतौर इनाम एक लाख रुपए दिये जाते हैं अवोर्ड जीतने की शर्ट ये होती है कि फैन ने वो कैच एक हाथ से लिया हो दो हाथ से लेने पर ये इनाम नहीं दिया जाता इस 6 को लगाने के साथ ही रोहित का स्कोर 15 बॉल पर 90 रन हो गया और अगली ही बॉल पर चौका लगाते हुए रोहित ने IPL सीजन में किसी बैट्समैन का बनाया हाइस्ट स्कोर भी बना दिया हलक इवे 94 रन के स्कोर पर ही आउट हो गए